चलिए दोस्तों, सबसे पहले तीन दिन के अवकाश के लिए माफी चाहूँगा। मैं तीन दिनों के लिए दुबई में था। एक मुझे अपनी प्रॉपर्टी की आ, सेल करनी थी जिसके कारण से मैं वीडियो नहीं बना पाया। काफी बिजी दिन था। ftx बैंकरप्ट होने वाला है। सीजी जो बाईनैंस के फाउंडर हैं वो लगातार एलिगेशंस डाल रहे हैं कि सैम बैंकमैन फ्रीड जो है वो अनदर Luna को क्रिएट करने वाली है। बहुत ही बड़ी खबर है क्योंकि ftx जो कि दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी एक्सचेंज है उसके बैंकरप्सी का मतलब है पूरी क्रिप्टो मार्केट की तबाही, या एटलीस्ट बिटकॉइन का जो न्यूनतम स्तर है हाल ही का इस साल का, उससे भी नीचे जाने की एक पॉसिबिलिटी। कितना सच है, कितनी हवा है इसमें, कितना अफवाह है, वो सब डिस्कस करेंगे पूरा बारीकी से। थोड़ी सी वीडियो लंबी होगी क्योंकि मैं तीन दिनों बाद वापसी कर रहा हूं, तो I hope you appreciate. केवल एक वीडियो लाते हैं हम दिन की, उसको शिद्दत से बनाएंगे, प्यार से बनाएंगे, मोहब्बत से बनाएंगे। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आती है तो एज ऑलवेज आपको सिर्फ वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन मुफ्त में दबाना है। और हाँ, विनर्स की घोषणा कल की जाएगी। पचास डॉलर आपको याद है हम देते हैं हर हफ्ते, मंगलवार को देंगे। बिटकॉइन का प्राइस फोर आवरली टाइम फ्रेम पर बहुत बुरा तो नहीं दिख रहा है, बहुत अच्छा भी नहीं दिख रहा है, उसी रेंज में है जिस रेंज पर हमने पिछले पूरे महीने ट्रेडिंग करी है, पैसा बनाया है। जो लोग चैनल पे पहली बार आए उनको मैं दिखाता हूं किस तरीके से <coughs> बिटकॉइन इतना प्रेडिक्टेबली रेंज बाउंड है, ऊपर जाता है नीचे आता है, ऊपर जाता है नीचे आता है, केवल एक श्रृंखला के अंदर एक सीरीज इक्कीस हजार सात सौ और अठारह हजार सात सौ, ये तीन हजार डॉलर की जो रेंज है, मुझे नहीं लगता कि पिछले चार महीने में प्राइस इसके बाहर निकला है। इक्कीस हजार सात सौ एक आधी बार निकला होगा, वापस आ जाता है, उसके अंदर बरमूडा ट्रायंगल है। एक अच्छी बात क्या है इस समय कि एटलीस्ट जिस प्राइस पर इस समय बिटकॉइन का प्राइस है, हम लोग हंड्रेड डेज मूविंग एवरेज के ऊपर सपोर्ट बना के बैठे हैं, which is a very good sign. <coughs> अभी ये देखिए ftx की अगर न्यूज़ नहीं आती तो बिटकॉइन शायद अपनी रेंज तोड़कर ऊपर की तरफ इक्कीस सात सौ से बाहर चला जाता, पर ऐसा श्रीमान सैम बैंकमैन फ्रीड को गवारा नहीं था। आज ढाई परसेंट का क्रैश आया है ftx के रूमर के चलते। कुछ कॉइन्स तो बल्कि तेरह चौदह परसेंट भी गिरे हैं। सोलाना जैसा इतना हीरा, मैं तो चाहता हूं कि ftx की न्यूज़ थोड़ी सी और गर्माहट ले, थोड़ा सा और बड़ी अफवाहें आए, थोड़ी सी और फेक न्यूज़ आए, ताकि सोलाना काश मुझे बीस डॉलर पे मिल जाए यार। मतलब मैं तो वेट करता हूँ, पैसे लेके बैठा हूँ, take my money and give me Solana for twenty dollars please. तो इसलिए क्रैश अच्छे हैं, दाग अच्छे हैं, अगर उससे हमें कुछ फायदा होता है और अगर हम उनका इंतजार करते हैं। आप जानते हैं इस चैनल पर हम इंतजार करते हैं क्रैशेस का, क्योंकि हमें पता है कि लॉन्ग टर्म में बहुत पैसा बनना है, हमें अपने कॉइन्स जो है लॉन्ग शॉर्टर लोअर प्राइसेस पर चाहिए। ट्रेडिशनल मार्केट S and P five hundred कल फ्यूचर्स खुला है, अभी तक तो ओपन मार्केट नहीं हुई है वैसे मंडे की, जब होगी तो देखते हैं उसका क्या सूरत हाल होने वाला है। बट फिलहाल ठीक ठाक दिख रही है स्टॉक मार्केट भी, जिसके चलते बिटकॉइन के ऊपर डाउनवर्ड प्रेशर नहीं है एटलीस्ट, है ना। स्टॉक मार्केट नीचे जाती है तो बिटकॉइन के पास डाउनवर्ड प्रेशर होता है। तो समराइज कर देते हैं टेक्निकल्स को। हमने पिछले पूरे महीने में अच्छा खासा ट्रेडिंग किया है। OKX पे bot ट्रेडिंग करके हमारी लेटेस्ट जो bot है उस पर भी पाँच परसेंट का प्रॉफिट आ चुका है। बहुत सारी हमारी bot है जिसपे अप टू ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट है हमारे पास। इन ट्रेड्स को हमने खुला रखा हुआ है क्योंकि रेंज बाउंड है और बहुत सारी खबरें डिस्कस करेंगे, बट उससे पहले जो चैनल पर नए, क्योंकि मैं काफी दिनों बाद जब वीडियो बनाता हूँ तो यूट्यूब का एल्गोरिथम कई लोगों को, नए लोगों को दिखाता है। तो बहुत सारी एक्सचेंजेस पर हमारे पास बोनसेस हैं। OKX की ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी कॉपी कर सकते हैं आप हमारी, BITGET पे हमारे ट्रेड्स हैं उसको आप कॉपी कर सकते हैं। और BITGET पे तो बल्कि चौरासी सौ डॉलर तक का, you know, पहले 150 यूजर्स के लिए $8,400 का बोनस है अप टू डेढ़ सौ यूजर्स के लिए। तो आप वो अगर नए यूजर हैं तो आप ट्राई कर सकते हैं, है ना। और यूएस के यूजर्स के लिए भी हमारे पास बहुत सारा ऑडियंस यूएस से आता है, you, US में रहने वाले जो मेरे हिंदी भाई हैं तो उनको भी शाउट आउट। तो क्या चल रहा है FTX में भाइयों, क्या, क्या कितनी गर्माहट है, कितनी सच्चाई है, कितनी ब्लफ है, आज आपको अगले 3-4 मिनट में बहुत प्यार से पता चलेगा दोस्तों। मेरा मानना है इसके अंदर 60-70% जो है वो श्रीमान CZ की फ्रस्ट्रेशन है या कंपटीशन से उनका गुस्सा है, और 30-40% सच्चाई भी है। अब उसको मैं आपको बताता हूँ कैसे। वैसे हमने ट्वीट किया था हमारे, आ, हमारे क्रिस्टियानो भाई ने, जो इस पूरे ग्रुप के जो आ, मतलब मैं कहूँगा कि फाउंडर हैं, <laughs> तो उन्होंने अच्छी पोस्ट लिखी थी कि यार सिचुएशन कंसर्निंग है, हम झूठ नहीं बोलेंगे, पर इसकी सच्चाई जो है वो किस हद तक, कितना हमें कॉशन लेना चाहिए, कितना हमें डरना चाहिए। क्रैशेस से तो हम डरते नहीं, बट अगर हमारा पैसा FTX में पड़ा है तो हमको थोड़ा सा निकलवा लेना चाहिए। इवन if अगर इसमें एक से एक परसेंट भी सच्चाई है, बिफोर मैं परतें इसकी खोलूं, बट मैं आपको अगर बताऊं अगर आपका पैसा FTX exchange में पड़ा हुआ है तो it is better to withdraw, क्योंकि हम Luna की तरह नहीं चाहते कि आप लोग जो है ना बाद में पछताएं। और इस बात को मैं रिकॉर्ड करके फिर सुनाऊंगा आपको कि अगर आपने नहीं निकाला और कल को आपका पैसा फंसता है, कि अगर एक परसेंट भी चांस है तो अपना पैसा निकाल लीजिए। हाँ, एक परसेंट ये अच्छी चीज़ है कि FTX का टोकन इतना नहीं गिरा है, ये भी एक प्रमाण है कि लोग इतना नहीं बेच रहे हैं, तो फिर बेच कौन रहा है। <clears throat> अब इसकी परतें जो हम खोलते हैं ऑन चेन पर, FTX का जो सबसे बड़ा एड्रेस है, हॉट वॉलेट एड्रेस, उसके अंदर की इन्वेस्टमेंट ढाई बिलियन से 1.8 बिलियन रह गई है पिछले 24 घंटे में, जब से श्रीमान सीजी ने कल दोपहर को 4:30 बजे इंडिया टाइम के हिसाब से कहा था कि बाईनैंस की एग्जिट स्ट्रेटजी के हिसाब से हम लोग FTX की इक्विटी से तो एग्जिट कर ही चुके हैं, पर ढाई बिलियन डॉलर के हमारे पास BUSD और FTT पड़े हुए थे। अच्छी बात है, आपने इन्वेस्टमेंट रखी हुई है एज इन्वेस्टर, जैसे हम लोग इन्वेस्ट करते हैं, but due to recent revolution that have come to light we have decided to exit. मतलब उनको भी बेचने का इन्होंने सोचा है जो रिमेनिंग FTT हमारे बुक्स में पड़े, जो इनके पास FTT token है, जो FTX exchange का एक्सचेंज नेटिव टोकन है, उसमें से ये एग्जिट लेने की सोच रहे हैं। तो इसका मतलब क्या FTX exchange बुरी है, क्या वो बैंकरप्ट होने वाले हैं, क्या सैम बैंकमैन फ्रीड जो FTX के फाउंडर हैं, सोलाना के फाउंडर हैं, वो बैंकरप्ट होने वाले हैं, या ये इनकी कोई पर्सनल खुंदस है? पढ़ेंगे तो समझ में आएगा।
अब ये भी कह रहे हैं कि we will try to do in a minimise market impact, हम धीरे धीरे करेंगे ताकि मार्केट पे इसका इंपैक्ट ना हो। Binance will always encourage transparency, बहुत अच्छी बात है, बट ये पढ़ के लग रहा है कि खुंदस है। अगर आप ब्लाइंडली यूट्यूबर पे विश्वास कर रहे हैं कि नहीं सैम बैंकमैन फ्रीड बैंकरप्ट होने वाले, मैं आज आपको प्रूव करूंगा कि क्यों मेरे विचार से सैम बैंकमैन फ्रीड जो थ्री एरो कैपिटल या जो सेल्सियस के जो मिस्टर ज़िलिंस्की थे जो बैंकरप्ट हुए थे, Sam Bankman Fried of FTX is not like that, वो उतने गरीब नहीं है। मैं आपको प्रूव करता हूं, दो मिनट मेरे साथ रुकिए। पहले विश्लेषण करते हैं सीजेड भाई साहब का। बाईनैंस दुनिया की सबसे बड़ी एक्सचेंज है, एफटीएक्स दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी एक्सचेंज है। इस तरह की खुंदस मायने रखती है, समझ में आती है, सेंस बनती है। और ये दोनों भाइयों ने स्टार्ट भी साथ में किया था, दोनों लोगों ने, मतलब भाई तो नहीं है ये। सीजेड इनिशियली एफटीएक्स के अंदर बड़ा इन्वेस्टर था, उसने एफटीएक्स से अच्छा पैसा बनाया, पर अब इनके रास्ते जो है वो टकरा रहे हैं क्योंकि एफटीएक्स बहुत तेजी से बढ़ रहा था। <clears throat> अब जहां पर आग होती है वहीं धुआं होता है। जैसा मैंने पहले कहा, मैं फिर दोहराऊंगा, अगर एक परसेंट भी चांस है एफटीएक्स के और उसके जो निर्माता है श्रीमान सैम बैंकमैन फ्रीड, उनके, आ, उनके बैंकरप्ट होने का, तो आप रिस्क मत लीजिए। अपना अपना पैसा सिर्फ एफटीएक्स से निकलवा लीजिए, किसी और एक्सचेंज में रख लीजिए या अपने वॉलेट में रख लीजिए। केवल क्या आपको सोलाना बेचना चाहिए अपना? I don't think so. क्या आपको अपना एफटीएक्स बेचना चाहिए? I don't think so. दस बीस परसेंट की डाउन साइड के लिए आप रिस्क लेंगे। बल्कि मैं कहूँगा, जैसे मेरी स्ट्रैटेजी रहती है, मेरे पास बहुत सोलाना है, आप अच्छे से जानते हैं जो मुझे फॉलो करते हैं, मैं सोलाना के लिए बहुत पॉजिटिव हूँ। तो मैं तो सोलाना बेचने की जगह कोशिश करूंगा कि सोलाना को मैं बीस से पच्चीस के बीच में खरीदूं। <laughs> अब ये भाई साहब क्या कहते हैं, ऑल्दो सैम बैंकमैन फ्रीड ने अपने फंड विड्रॉ किए हैं काफ़ी जगहों से, एफटीएक्स का हॉट वॉलेट एड्रेस जो है वो ढाई बिलियन से एक पॉइंट आठ बिलियन रह गया है। ये थोड़ा सा चिंता का विषय है, पर ये मेरा मानना है इसका कारण एक और हो सकता है कि आपके और मेरे जैसे भाई जिन लोगों का एफटीएक्स में कॉइन्स पड़े हुए थे वो मूव कर रहे हैं, तो उनके विड्रॉ के लिए, उसको एंटरटेन करने के लिए इनको अपने वॉलेट को खाली करना पड़ेगा। पर अगर ये तेज़ी से बिकता है, तेज़ी से लोग पैनिक होकर अपने एफटीएक्स टोकन बेचने लगते हैं, तो फिर यह खतरे की बात है सबके लिए। और इनमें एक और इन्होंने क्या हाईलाइट किया है कि एफटीएक्स के हॉट वॉलेट के अंदर कोई Ethereum नहीं है। ये बहुत रिस्क वाली बात है। Ethereum नहीं है तो अगर मैं Ethereum निकलवाना चाहता हूं तो मैं कैसे निकलवाऊंगा? और केवल नब्बे डॉलर की यूएसडीसी है, कोई Ethereum नहीं है, नब्बे डॉलर के <clears throat> यूएसडीसी हैं और सेकेंडरी वॉलेट में आठ सौ डॉलर के यूएसडीसी हैं। इन्होंने ये, ये भी बोला कि पाँच मिलियन और फ्यू मिलियन डॉलर्स आए थे, ट्रांसफर हुए थे दूसरे अकाउंट से according to Etherscan on FTX hot wallet address, और वो तुरंत गायब हो गए, तुरंत लोगों ने उसको विड्रॉ करा लिया। उसके बाद ये बता रहे हैं कि और भी बहुत सारे टोकन आए हैं, बट जैसे ही ये लोग ट्रांसफर करते हैं, अपने वॉलेट के अंदर पैसा लाते हैं, विड्रॉ हो जाता है। इसका एक अर्थ ये भी हो सकता है, जैसे उन्होंने तीन मिलियन डॉलर के रिफिल किया था और वो कुछ ही मिनटों में उन्नीस हजार डॉलर रह गए। कैसे?
लोग विड्रॉ कर रहे हैं। आज भी देखिए मेरी वीडियो देखने के बाद कई लोग आप में से जो है अपना ftx विड्रॉ करेंगे, जो इनके वॉलेट में <coughs> डेफिशिएंसी क्रिएट कर सकता है। अब अगर ये बहुत तेजी से होता है तो that will create a ripple effect, that will create a scenario कि ftx के पास लोगों के विड्रॉल्स एंटरटेन करने के लिए पैसा ही नहीं बचेगा। और ऐसे टाइम पे एक्सचेंज क्या करती है, आप एक्सपर्ट हैं ऑलरेडी, एक्सचेंज विड्रॉल्स को हॉल्ट कर देती है। तो अगर ftx विड्रॉल्स को हॉल्ट कर देता है, mark my word, record my voice, तो चीजें बहुत ज्यादा बुरी होंगी। बट मैं मान के चलूंगा कि ftx के पास, सैम बैंकमैन फ्रीड के पास बहुत सारा पैसा है और मेरे मानने के पीछे काफी सारे तथ्य भी हैं। जैसे मैंने मैं आपको कहा कि मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा कि क्या तथ्य हैं। दोस्तों अभी मैं इस, इस दो तीन महीनों में बहुत बार दुबई गया हूँ, आप जहां मर्जी चले जाइए वहां पर आपको ftx की ऐड मिलेगी। पैसा खर्च कर रहे हैं, बहुत बड़े-बड़े शोज को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, स्पॉन्सर कर रहे हैं। तो इतना पैसा जब इंसान आज खर्च करता है तो इसका मतलब वो दिवालिया होने की कगार पे तो नहीं है। आप दिवालिया होने से एक साल पहले, दो साल पहले खर्च कर रहे हो, उसके कारण आप दिवालिया समझ में आता है। बट राइट now अगर आप पैसा खर्च कर रहे हैं तो इसका मतलब आपके पास पैसा है। मैं मानता हूं इस वॉलेट में केवल एक दशमलव आठ बिलियन डॉलर बचे हैं, जिसपे करीब ढाई बिलियन डॉलर हुआ करते थे कल परसों। पर कोई बात नहीं, हमें थोड़ा सा पेशेंस रखना है, हमें व्यक्ति में विश्वास रखना है। और एक और बात बताऊं कि जो, अ, जो ftx ने जो बड़ी-बड़ी डील्स करी हैं, इन्होंने ब्लॉक फाइव को खरीदने की बात कही थी ढाई सौ मिलियन की परचेज में, वो डेफिनेटली खतरे में रहेगी, वो डेफिनेटली इतनी आसानी से ओवरकम नहीं होगी। बट मैं क्यों मानता हूं कि सैम बैंकमैन फ्रीड के पास पैसा है, जब श्रीमान जो बाइडन का प्रेसिडेंशियल कैंपेन था उसमें दुनिया के सेकंड बिगेस्ट ये लोग, अ, उसके स्पॉन्सर थे जो डोनेट करती हैं कंपनियां, जेपी मॉर्गन के बाद, जेपी मॉर्गन जो इतना बड़ा बैंक है दुनिया का, उसके बाद FTX was the largest donator. तो जब आप इतना पैसा खर्च कर रहे हैं तो आपको शायद क्या पता श्रीमान जो बाइडन आपकी हेल्प के लिए आए। तो दोस्तों ये आग है, ये हवा है, ये धुआं है, अब आप खुद समझिए, यू आर द बेस्ट जज। मैं कभी नहीं चाहता कि आप किसी की बात पर अंधा विश्वास करें। जैसे मैंने अपना स्टांस लिया है, मेरे पास ftx exchange में कुछ भी पैसा नहीं है तो मेरे पास रिस्क कम है, पर मेरे पास ftx टोकन भी है बहुत थोड़े से और बहुत सारे सोलाना है, मैं उनको अभी बेच नहीं रहा हूँ। मुझे पैनिक में बेचना नहीं है, उल्टा मुझे पैनिक में खरीदना है जब मेरे पसंद का प्राइस आएगा। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। आज आखिरी दिन है, इस पूरे हफ्ते में तीन वीडियो नहीं बनी है, तो आपके पास बहुत अच्छा कॉम्पिटिशन, कम कॉम्पिटिशन है। पचास डॉलर कल जीतने के लिए केवल आपको एक सवाल का जवाब देना है। अगली वीडियो बनने से पहले अगले चौबीस घंटे बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस टाइम पे मास विड्रॉल हो सकते हैं और उसके कारण से क्रिप्टो मार्केट क्रैश हो सकती है। अगले चौबीस घंटे में आपको क्या लगता है कि लोग पैनिक होके अपने एफटीटी टोकन और सोलाना को टोकन बेचेंगे, जिसके चलते एफटीटी और सोलाना में अनदर दस परसेंट का क्रैश आएगा? हाँ या ना, आपने थीसिस लिखी है, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप समझें, पढ़ें, सीखें और खुद की बात समझें, अपनी बात समझें, अपनी बात, अपने डिसीजन लें और किसी पे अंधाविश्वास ना करें। मेरा सबसे बड़ा गोल है इस चैनल का। तब तक के लिए अपना, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद।